हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए ब्लॉग में। दोस्तों आज मैं आपको भारतीय सिनेमा के पहले मेगा स्टार rajesh khanna जी का घर जो है वो दिखाने वाला हूँ। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, आशीर्वाद कार्टर रोड लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जो है rajesh khanna का पहले जो है आशीर्वाद नाम से एक बंगला हुआ करता था। अभी आप देखेंगे तो ये जो है पूरा एक अपार्टमेंट में जो है वो चेंज हो गया है। तो ये बंगला जो है एक समय में rajesh khanna का था और rajesh khanna ने जो जब बंगला खरीदा था तो वो भी एक बॉलीवुड के बहुत बड़े स्टार का बंगला था। नाम क्या था ये भी मैं आपको बताऊंगा, कितने में ख़रीदा था। और ये rajesh khanna का जो बंगला था आशीर्वाद, उसको जो है लोग भूतिया बंगला क्यों बोलते थे और इसका क्या लोकेशन है, अभी इस बंगले में कौन रहते हैं, ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों जुड़े रहिए मेरे साथ। और अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा दीजिए। तो चलिए दोस्तों फटाफट शुरू करते हैं।
दोस्तों rajesh khanna जी का ये घर बांद्रा के कार्टर रोड पर स्थित है। इनके घर से सिर्फ 300 मीटर की दूरी पर आमिर खान का घर है। दोस्तों मुंबई के इसी कार्टर रोड पर सुपरस्टार rajesh khanna का बंगला आशीर्वाद हुआ करता था। आपको बता दूं कि इस बंगले को एक समय भूता बंगला भी कहा जाता था। यह कहानी शुरू होती है साल 1960 के दशक से। उस समय मुंबई के कार्टर रोड पर बेहद कम बंगले हुआ करते थे। उस दौर में नौशाद साहब ने यहाँ एक बंगला लिया था जिसका नाम था आशियाना। नौशाद साहब के बंगले के ठीक पास ही एक दो मंजिला बंगला था जिसे लोग भूतिया बंगला कहते थे। दोस्तों उस समय बॉलीवुड में राजेंद्र कुमार का बड़ा नाम था और वो अपने लिए एक बंगले की तलाश में थे। राजेंद्र कुमार को उनके एक दोस्त ने इस बंगले के बारे में बताया। राजेंद्र कुमार को यह बंगला पसंद आ गया, लेकिन इनके पास इसे खरीदने के लिए पैसे नहीं थे। ऐसे में राजेंद्र कुमार ने अपने समय के मशहूर film maker B R Chopra से संपर्क किया और उनकी फिल्म कानून सहित दो अन्य फिल्म करने के लिए हामी भर दी। राजेंद्र कुमार की सिर्फ एक शर्त थी, चोपड़ा साहब उन्हें पैसा एडवांस में दे दें, और हुआ भी ऐसा ही। इसके बाद राजेंद्र कुमार ने इस बंगले को साठ हज़ार में ख़रीदा और इसका नाम रखा डिम्पल। इस बंगले में शिफ्ट होते ही मानो राजेंद्र कुमार की किस्मत चमक गई और वो रातों रात सुपरस्टार बन गए। उनकी रिलीज हुई फिल्में महीनों तक चलती थी, जिसके चलते उनका नाम जुबली कुमार पड़ गया। राजेंद्र कुमार काफ़ी फेमस हो गए थे और फिर उन्होंने मुंबई के ही पाली हिल इलाके में एक और बंगला बनवाया और उसका नाम भी डिम्पल ही रखा। दोस्तों उस समय तक इंडस्ट्री में rajesh khanna की एंट्री हो चुकी थी और वो बॉलीवुड के अगले सुपरस्टार होने की कगार पर थे। rajesh khanna को पता चला कि राजेंद्र कुमार अपना कार्टर रोड वाला बंगला बेचना चाहते हैं और सही ग्राहक की तलाश में हैं। rajesh khanna ने यह सुन रखा था कि इस बंगले में आते ही राजेंद्र कुमार की किस्मत चमक उठी थी और वह खुद चमत्कार में विश्वास करते थे। ऐसे में rajesh khanna ने सोचा कि यदि मैं इस घर को खरीद लूँगा तो शायद मेरी भी किस्मत चमक जाएगी। फिर काफ़ी मान मनोबल के बाद rajesh khanna को यह बंगला राजेंद्र कुमार ने साढ़े तीन लाख में बेच दिया।
rajesh khanna ने इस बंगले को नया नाम दिया आशीर्वाद, और इसके बाद सच में जैसे चमत्कार ही हो गया। दोस्तों, इस बंगले में आने के बाद rajesh khanna न सिर्फ भारत के पहले सुपरस्टार बन गए, बल्कि उनकी पॉपुलैरिटी कुछ इस कदर हो गई थी कि लोग कहने लगे थे, ऊपर आका नीचे काका। rajesh khanna ने इस घर में ऐसी सक्सेस देखी थी जो आज तक कोई सुपरस्टार नहीं देख पाया। हालांकि समय ने एक बार फिर पलटी मारी और बॉलीवुड में एक ऐसे सितारे का उदय हुआ जिसकी शुरुआती आठ फिल्में बैक टू बैक फ्लॉप हुई थी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अमिताभ बच्चन की, जिन्होंने फिल्म जंजीर से अपना ऐसा रुतबा जमाया कि धीरे धीरे काका की ज़मीन सिरकती चली गई। इसके बाद के दौर में अमिताभ बच्चन जहां नए सुपरस्टार थे, वहीं काका की फिल्में फ्लॉप होती जा रही थी। और फिर एक ऐसा समय भी आया जब rajesh khanna, जिनके घर के बाहर चाहने वालों और घर में डायरेक्टर्स की लाइन लगी रहती थी, पूरी तरह अकेले पड़ चुके थे। यह सब भी आशीर्वाद में रहते हुए हुआ और कहते हैं कि यहीं से rajesh khanna को ऐसी बीमारी लगी कि वो फिर कभी ठीक नहीं हो सके। दोस्तों, इसके बाद उन्होंने इसी बंगले में 18 जुलाई 2012 को अपनी अंतिम सांस ली। rajesh khanna के मरने के बाद उनकी संपत्ति पर अधिकार जमाने के लिए उनके परिवार में विवाद शुरू हो गया और फिर छियानवे करोड़ में इस बंगले को एक बिल्डर के हाथ बेच दिया गया। अभी उस बंगले के जगह पर एक आलीशान घर बना दिया गया है, पर नाम अभी भी आशीर्वाद ही रखा गया है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।